नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Hindi Sahitya के इतिहास में। आज का जो टॉपिक है वो प्रयोगवाद और नई कविता के विषय में है। अक्सर NET JRF, TGT, PGT, first grade, second grade या कोई भी शिक्षक भर्ती परीक्षा होती है तो अक्सर प्रयोगवाद और नई कविता के विषय में अक्सर पूछा जाता है। शुरू करने से पहले हर बार की तरह आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जब भी मैं नया कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। जी हाँ दोस्तों, शुरू करते हैं। प्रयोगवाद का आरंभ सन उन्नीस सौ तैंतालीस से माना जाता है। इसमें सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय के संपादकत्व में प्रकाशित तार सप्तक से माना जाता है। तार सप्तक में सात कवियां संग्रहित हैं। इस क्वेश्चन में तीन चार क्वेश्चन बन गए हैं। पहला क्वेश्चन है, प्रयोगवाद का प्रारंभ सन उन्नीस सौ तैंतालीस में हुआ था, किसने किया था? सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय ने किया था। अज्ञेय जो नाम है वो सन उन्नीस सौ बयालीस के अंदर इनका नाम अज्ञेय पड़ा था और इसमें सात कवियों को संग्रहित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, प्रयोगवाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग नंद दुलारे वाजपेयी ने किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर NET JRF पे पूछा जाता है कि प्रयोगवाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, तो सही उत्तर होगा नंद दुलारे वाजपेयी ने प्रयोगवादी रचना शीर्षक निबंध में किया था। और इससे अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नंद दुलारे वाजपेयी ने प्रयोगवाद को बेटे ठाले का धंधा कहा है। अक्सर NET JRF में पूछा जाता है कि किस कवि ने प्रयोगवाद को बेटे ठाले का धंधा बताया है, सही उत्तर होगा नंद दुलारे वाजपेयी ने। अज्ञेय के संपादकत्व में चार सप्तक प्रकाशित हो चुके हैं। पहला है तार सप्तक, पहला सप्तक है वो तार सप्तक के नाम से जाना जाता है जो सन उन्नीस सौ तैंतालीस में प्रकाशित हुआ था। दूसरा सप्तक है वो उन्नीस सौ इक्यावन में, तीसरा सप्तक है उन्नीस सौ उनसठ में और चौथा सप्तक है उन्नीस सौ उन्यासी में प्रकाशित हुआ था। अज्ञेय ने तार सप्तक की भूमिका में प्रयोगवादी कवियों को राहों के अन्वेषी कहा है। ध्यान रखना, अज्ञेय ने पहले तार सप्तक यानी सन उन्नीस सौ तैंतालीस की जो भूमिका लिखी थी उसमें प्रयोगवादी कवियों को राहों के अन्वेषी कहा है। अज्ञेय ने दूसरा सप्तक की भूमिका में लिखा है कि प्रयोग का कोई वाद नहीं है, हम वादी नहीं रहे नहीं हैं, न प्रयोग अपने आप में इष्ट या साध्य है। ठीक इसी तरह कविता का भी कोई वाद नहीं है, कविता भी अपने आप में इष्ट या साध्य नहीं है। अतः हमें प्रयोगवादी कहना उतना ही सार्थक और निरर्थक है जितना हम कवितावादी कहना।
प्रयोग अपने आप में इष्ट नहीं है, वह साधन है और दोहरा साधन है, क्योंकि एक तो वह उस सत्य को जानने का साधन है जिसे कवि प्रक्षेपित करता है, दूसरे वह उसे प्रक्षेपण की प्रक्रिया को और उसके साधनों को जानने का भी साधन है। तार सप्तक सन उन्नीस में संकलित कवियों का जो कालक्रम है वो इस प्रकार है। अक्सर यहाँ से NET JRF में पूछा जाता है कि पहले तार सप्तक में किस कवि को सम्मिलित किया गया है, तो इसमें सात कवियों को संकलित किया गया है। पहला कवि है अज्ञेय, जो इसका जन्म है वो सन 1911 से उन्नीस सौ सत्तासी तक इसका जन्म मरण रहा है। जन्म स्थान देवरिया है। दूसरा है रामविलास शर्मा, इनका जन्म सन 1912 में हुआ था, मृत्यु सन 2000 में हुई थी उन्नाव में। तीसरा है गजानन माधव मुक्तिबोध, इनका जन्म सन 1917 में हुआ था और मृत्यु सन उन्नीस ग्वालियर में हुई थी। गजानन माधव मुक्तिबोध के साथ ही इंदिरा गांधी का जन्म माना जाता है, उनका जन्म भी सन 1917 में हुआ था और ग्वालियर में जन्म बिहारी का भी हुआ था। अगला है प्रभाकर माचवे बलवंत, इनका भी जन्म सन 1917 में हुआ था, मृत्यु सन उन्नीस सौ इक्यानवे में ग्वालियर में हुई थी। अगला है नेमी चंद्र जैन, इनका जन्म सन 1918 में आगरा में हुआ था। अगला है गिरजा कुमार माथुर, इनका जन्म भी सन 1918 में हुआ था, मृत्यु सन उन्नीस मध्य प्रदेश में हुई थी। अगला है भारत भूषण अग्रवाल, इनका जन्म सन 1919 में हुआ था, मृत्यु सन उन्नीस में मथुरा में हुई थी। ये तो थे पहले तार सप्तक उन्नीस के सात प्रमुख कवि। अगला है दूसरा सप्तक जो सन उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित हुआ था, इसमें भी सात कवियों का विवरण दिखाया गया है। दूसरा सप्तक में जो पहला कवि है शमशेर बहादुर सिंह, इनका जन्म सन 1911 में हुआ था, मृत्यु सन उन्नीस सौ तिरानवे में देहरादून में हुई थी। अगला है भवानी प्रसाद मिश्र, इनका जन्म सन 1913 में हुआ था, मृत्यु सन उन्नीस में होशंगाबाद में हुई थी। अगला है सुकुंत माथुर, इनका जन्म सन 1922 में दिल्ली में हुआ था। अगला है हरिनारायण घनश्याम व्यास, इनका जन्म सन 1923 मध्य प्रदेश में हुआ था। अगला है नरेश मेहता, इनका जन्म सन 1924 गुजरात में हुआ था। इसके बाद अगला आता है धर्मवीर भारती, इनका जन्म सन 1926, मृत्यु सन उन्नीस सौ सत्तानवे इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में हुई थी। अगला है रघुवीर सहाय, इनका जन्म सन उन्नीस सौ उनतीस में और मृत्यु सन 1990 लखनऊ में हुई थी। इसके बाद अगला तीसरा सप्तक आता है जो सन उन्नीस सौ उनसठ में प्रकाशित हुआ था। इनमें भी सात कवियों को दिखाया गया है। पहला कवि है प्रयाग नारायण त्रिपाठी, इनका जन्म सन 1919 में रायबरेली में हुआ था। इसके बाद अगला है मदन वात्स्यायन, इनका जन्म सन 1922 में हुआ था। इसके बाद अगला है विजय देवनारायण शाही, इनका जन्म सन 1924 में, मृत्यु सन उन्नीस सौ बयासी काशी में हुई थी। इसके बाद अगला है कुंवर नारायण, इनका जन्म सन 1927 फैजाबाद में हुआ था। इसके बाद अगला है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, इनका जन्म सन 1927, मृत्यु सन उन्नीस सौ तिरासी बस्ती में हुई थी। इसके बाद अगला आता है केदारनाथ सिंह, इनका जन्म सन 1934 में हुआ था। और लास्ट है कीर्ति चौधरी, इनका जन्म सन 1935 उन्नाव में हुआ था। इसके बाद अगला चौथा सप्तक आता है जो सन उन्नीस सौ उन्यासी में प्रकाशित हुआ था। चौथा सप्तक सन उन्नीस सौ उन्यासी में संकलित कवि हैं वो इस प्रकार हैं। इसमें भी सात कवियों को स्थान दिया था। राजकुमार कुंभज, स्वदेश भारती, नंद किशोर आचार्य, सुमन राजे, श्री राम वर्मा, राजेंद्र किशोर। मैंने आज आपको प्रयोगवाद और नई कविता के विषय में ये वीडियो जारी किया है। आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह के HINDI SAHITYA के NET JRF, TGT, PGT या कोई भी शिक्षक भर्ती परीक्षा से संबंधित आप वीडियो और प्राप्त करना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर जरूर करें। धन्यवाद। जय भारत।